एक भाई का हमारे पास प्रश्न आया था बहुत अच्छा कि सर planofix हम एक टैंकर के लिए यूज करें तो हम कितना डोज दे सकते हैं, क्योंकि गर्मी ज़्यादा होते जा रहा है, टेम्परेचर ज़्यादा, ज्यों ज्यों टेम्परेचर ज़्यादा होगा हम जो है कीटनाशक का हल्का कम करते जाते हैं डोज। ये पानी हमारे पास है इस जार में, अब इस जार में पानी है, अब इसको हम मिक्स करते हैं, तीनों दवा को हम मिक्स करके देखते हैं आखिर रिएक्शन क्या होता है। अब चलिए मिक्स करते हैं हम planofix को, मिक्स करते हैं planofix को, देखते हैं इसका मिक्स और फिक्स में मिक्स होता है या फिक्स होता है या नहीं। अब इसको मिलाते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। हे नमस्कार दोस्त, आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट पे बात करने वाले हैं। देखिए आज मैं बैठा हुआ हूँ इस जगह कि हमारे पास कुछ इंसेक्टिसाइड है जो कि मैं दूसरे स्प्रे में यूज करने वाला हूँ। ये सब देखिए आज हमने इसको परचेज करके लाया है मार्केट से, और आज मैं बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन सी दवाई है, क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंस हो गया है, क्योंकि मैंने जब गया दुकान पे तो वहाँ बहुत एक अच्छा हमने फंगिसाइड हमें रिकमेंड किया, तो आज हम अपने बगीचे में इसको ट्राई करने जा रहे हैं इस फंगिसाइड को। ऐसे बहुत महंगा है। चलिए आज हम सबके बारे में चर्चा करते हैं। और एक चीज़ हमें टेस्ट करना था, इसलिए हम यहाँ बैठे हुए हैं। हमें टेस्ट करना था कि क्या इन सभी दवाओं को एक साथ हम अगर मिक्स करके चलाते हैं तो क्या वो सही कंडीशन में रहता है या फिर वो दवाई का असर ख़त्म हो जाता है, यानी कि वो फट जाता है। तो इसके बारे में में भी आज हम चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि इसके साथ हमारे पास आज है आ, देखिए ये planofix है हमारे पास। इसको भी हम आज क्या करेंगे कि एक ही साथ मिलाना है। बहुत ऐसे आदमी बोलते हैं कि नहीं planofix को अलग से स्प्रे करना चाहिए, लेकिन किसान के पास उतना टाइम नहीं होता है, उतना वक्त नहीं होता है, उतना लेबर नहीं होता है कि वो अलग अलग दवाई का अलग अलग दिन में स्प्रे लगा सके। इसलिए आज हम इसको टेस्ट भी कर लेंगे। इसके लिए हम देखिए यहाँ पर ये इसमें पानी भर के रखा हुआ है कि ताकि इसमें हम अपना टेस्ट कर पाएँ कि इसमें रिजल्ट आपको साफ-साफ दिख पाए। इसके लिए देखिए दोस्तों ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि इसको थोड़ा सा टेस्ट करेंगे फिर इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए पहले हम क्या करते हैं कि इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों हमने पहला स्प्रे में जो लगाया था आपको साफ मैंने दिखाया था कि सल्फर और लैम्डा साइलोथ्रिन का हमने प्रयोग किया था। इस बार हमने दूसरे स्प्रे में पिछले वीडियो में बताया था कि आपको एसीफेट और planofix लगाना है और हेक्साकोनाजोल लगाना है, लेकिन हमारे पास इसके कॉमन में हमारे पास देखिए planofix है, planofix है, इसका भी मैं अभी टेस्ट करूंगा, planofix है। लेकिन इसके अलावा हमारे पास जो है आ, ये Imidacloprid हमने लाया हुआ है, क्योंकि पहले दफ़ा हमने एमिडा यूज़ नहीं किया था, हमने लैम्डा किया था, इसलिए इस बार हम एमिडा का यूज कर रहे हैं। क्योंकि हमने एक बात और बताया था कि जो पहली बार आप यूज कर रहे हैं दवाई का, वही कॉम्बिनेशन का दवाई आपको सेकेंड बार नहीं करना है। जो पहली बार किए हैं उसके अल्टरनेट कोई दवाई मिल जाता है तो उसका आपको प्रयोग करना है। तो इस बार हम उपयोग में ला रहे हैं Imidacloprid एसीफेट का। अगले बार हम एसीफेट का यूज करने वाले हैं। तो इस बार हम Imidacloprid जो है कि 17.8 परसेंट है, ये एसल फॉर्म में इस बार हमने लाया है, इसी फॉर्म में भी आता है, एसल फॉर्म में इस बार हमने इसको लिया है। और उसके बाद फिर देखिए हमारे पास इसके बाद आता है फंगिसाइड। हमने फंगिसाइड में आपको बोला था कि इसमें हेक्साकोनाजोल का यूज करने के लिए, लेकिन दोस्तों हेक्साकोनाजोल का यूज़ हम सभी किए हैं और पिछले बार भी करके हमने ट्राई किया है। लेकिन आप जानते हैं कि मैं थोड़ा अलग चीज़ें आप प्रयोग करना चाहता हूं अपने बगीचे में, ताकि मैं आपको अगली बार उसका रिकमेंडेशन दे सकूं, इसलिए इस बार ही हम अलग चीज़ों का प्रयोग में ला रहे हैं। देखिए ये चीज़ हमारे पास है Glo-iT, ये Glo-iT है जो कि Syngenta कंपनी का ये एक फंगिसाइड है। इसका जो कॉम्बिनेशन है दोस्तों वो है Propiconazole जो कि 13.9% है इसमें, और उसके साथ जो है वो Difenoconazole है जो कि वो भी सेम है, मतलब 13.9% का इसमें, और ये इसी फॉर्म में है दोस्तों। तो ये हमारे लिए नया है, पहले हमने इस फंगिसाइड का यूज़ नहीं किया है कभी, लेकिन इस बार हम इसका प्रयोग में ला रहे हैं इस फंगिसाइड का, हेक्सा के जगह पर इसका। और हेक्साकोनाजोल जो है वो चार सौ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से आता है, लेकिन ये दोस्तों ये बाईस सौ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से आता है, तो उसके हिसाब से ये बहुत ही महंगा है। इस बार चलिए हम ट्राई करके अपने बगीचे में पहले देख लेते हैं कि कैसा है, और उसके बाद अगर इसका रिजल्ट अच्छा आया तो अगले स्प्रे में आपको मैं रिकमेंड करूंगा इसका करने का। वैसे तो मुझे सब जगह से पता चला, कंपनी से भी पता चला कि इसका रिजल्ट वाकई बहुत अच्छा है। अब स्प्रे करने के बाद ही पता चलेगा। वैसे महंगा है तो हो सकता है कि अच्छा हो, ऐसा ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन हेक्सा के जगह इस बार हम इस फंगिसाइड का Glo-iT का जो कि Syngenta कंपनी का उसका हम यूज कर रहे हैं। अब दोस्तों हमारे पास जो तीसरा है वो है planofix का, जो कि आप सभी जानते हैं, इसको बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। planofix जो कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, पीजीआर प्रोडक्ट है, और ये इसमें जो है अल्फा Napthyl Acetic Acid इसमें है। इसका जो प्रयोग है वो एक टॉनिक के तरह किया जाता है। जैसे मान के लिए एक हम कीटनाशक, एक फफूंदनाशक और एक टॉनिक लगाते हैं, उस कंडीशन में हम इस बार planofix को लिए हुए हैं, क्योंकि अब जो है मटर के दाने के साइज़ का हमारे बगीचे में होने लगा है। तो अब भी क्या होता है कि आम का झड़ना अब शुरू होगा, फूल का झड़ना तो शुरू था ही, लेकिन जो आम बचा हुआ है अब आम का झड़ना शुरू होगा। और एक चीज़ दोस्तों, इसमें सबसे मेन चीज़ जो होता है वो वेदर होता है कि मौसम, मौसम कैसा है। अभी क्या है ना कि दो तीन दिन से मैं देख रहा हूँ कि इधर का मौसम बिल्कुल ज़्यादा चेंज हो रहा है, और जैसे मौसम में चेंजिंग होता है, कभी बादल रहते हैं, कभी पूर्वा हवा चलता है, कभी पश्चिमा हवा चलता है, और जैसे ही दोस्तों पूर्वा हवा का आ, चलना शुरू होता है तो मधुआ का अटैक बहुत जल्दी होता है। इसलिए हम लोग फटाफट हड़बड़ी में ये दवाई को लाया है कि नहीं, दूसरा स्प्रे कम से कम बहुत जल्दी करना है। और भी जितने हमारे यहाँ पर मैंगो ग्रोवर है वो फटाफट कर रहे हैं, क्योंकि मौसम यहाँ का थोड़ा सा ढील हो गया है, पूर्वा हवा का ज़्यादा बहाव हो रहा है, जिसके कारण कोई बीमारी ना आए, क्योंकि पूर्वा हवा में ही ज़्यादा बीमारी आता है दोस्तों। तो इसलिए ये चीज़ लगाना ज़रूरी है, क्योंकि ये planofix ही है जो कि आपके फूल को, फल को झड़ने से रोकता है, क्योंकि उसका जो डेंटल है उसको ये मजबूत बनाता है planofix. अब चलिए बात हम करते हैं डोज का। तो डोज दोस्तों आपको बहुत कम रखना है। एक चीज़ पिछले वीडियो में मैंने नहीं बताया था आपको कि गटोर मशीन अब कम हो गया है, क्योंकि मैं, आप देखते हैं कि मैं चलाता हूँ गटोर मशीन, हाथ से लगा के चलाता हूँ। तो गटोर मशीन का जो डोज होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, लेकिन आप कोई भी पावर स्प्रेयर मशीन लगाते हैं, जैसे बैटरी चलित या फिर पेट्रोल चलित कोई भी मशीन होता है, तो उसमें थोड़ा सा डोज हम कम रख सकते हैं, या टैंकर से धोते हैं तो टैंकर से भी कम धोते हैं। एक भाई का हमारे पास प्रश्न आया था बहुत अच्छा कि सर planofix हम एक टैंकर के लिए यूज करें तो हम कितना डोज दे सकते हैं। तो एक टैंकर planofix में अगर आप लगाते हैं एक टैंकर के लिए तो 250 एम एल का आपको लगाना है। जैसे ये हमारे पास 250 एम एल का है तो 250 एम एल एक टैंकर मतलब 2000 लीटर के लिए ये इनफ है, पर्याप्त है। आदमी लोग ज़्यादा भी लगाते हैं लेकिन इसमें आपको प्रॉब्लम भी हो जाती है, इसलिए कम ही लगाए, सुरक्षित रहें। अब इंसेक्टिसाइड की बात हम करें तो ये देखिए मित्रा है जो कि Heranba कंपनी का है दवाई, तो इसको हम जो लगाएंगे वो एक एम एल से भी इस बार हम कम लगाने वाले हैं दोस्तों। अब जो है सुरक्षित रूप से हमें काम करना है, क्योंकि टिकोला अभी बहुत छोटा है। अगर हम कोई ऐसा दवाई लगा दे जो कि उसमें प्रॉब्लम करे तो वो फिर भी प्रॉब्लम से भी झड़ सकता है दोस्तों, क्योंकि गर्मी ज़्यादा होते जा रहा है, टेम्परेचर ज़्यादा, जो जो टेम्परेचर ज़्यादा होगा हम जो है कीटनाशक का हल्का कम करते जाते हैं डोज, ये ध्यान रखने की बात है। इसलिए हम जो इसका Imidacloprid का यूज करने वाले हैं, ये हम 50 लीटर का हमारे पास टैंकर है, उसमें हम इसको यूज करने वाले हैं मात्र 40 एम एल की दवा के हिसाब से हम इसका यूज करने वाले हैं। समझ गए आप। फफूंद नाशक, वैसे तो हेक्साकोनाजोल जो होता था दोस्तों, वो हेक्साकोनाजोल जो है वो 2 एम एल प्रति 1 लीटर पानी के हिसाब से हम लगाते थे, ठीक है। तो अब क्या, लेकिन वो 2 एम एल प्रति 1 लीटर जो होता था वो होता था आ, एक लीटर पानी गटोर मशीन के लिए। लेकिन आप वही अगर पावर स्प्रेयर का यूज करते हैं तो उसके लिए एक एम एल प्रति एक लीटर हो जाता था, यानी कि एक टैंकर 2000 लीटर का जो होता है तो उसमें 2 लीटर हेक्साकोनाजोल लगता था, तो उसके हिसाब से हो गया एक एम एल प्रति एक लीटर। लेकिन इसका सीन अलग है दोस्तों। ये जो है Glo-iT fungicide, ये बहुत महंगा है और बहुत ही किफ़ायती भी है, तो इसलिए इसका जो डोज है वो कम है। महंगा है तो डोज कम है, इसलिए वही भाव में ये हम लोगों को पड़ जाता है। तो इसका डोज जो है वो भी 50 लीटर में 40 एम एल ही पड़ेगा।
एक एम एल प्रति एक लीटर के हिसाब से कम का। और 15 लीटर टैंकी में आप अगर यूज करते हैं पानी में, 15 लीटर वाला है डब्बा, तो उसमें आपका 12 एम एल जाएगा। तो ये रही बात फंगिसाइड की, मतलब इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड दोनों का सेम डोज है, ये ध्यान में आप सुन ले आप। ये पानी हमारे पास है इस जार में। अब इस जार में पानी है, अब इसको हम मिक्स करते हैं, तीनों दवा को हम मिक्स करके देखते हैं आखिर रिएक्शन क्या होता है। अगर रिएक्शन गलत होता है तो हम क्या करेंगे कि, कि इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड दोनों को एक साथ चला देंगे और ये जो हमारा ये दवा है planofix टॉनिक पीजीआर प्रोडक्ट, इसको अलग से चलाएंगे। लेकिन हमारा अगर तीनों दवा मिलाने के बाद किसी तरह का रिएक्शन नहीं होता है तो हम तीनों को एक साथ चला देंगे। ये आपका बहुत हार्ड क्वेश्चन था जो कि मुझे भी समझ में नहीं आ रहा था। मैंने सोचा चलो कि दूध का दूध पानी का पानी कर देते हैं, सामने ही मैं भी जान जाऊंगा आप भी जान जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको मिक्स करना। तो चलिए दोस्तों, ये है हमारा पानी जो कि एक लीटर है। ये एक लीटर हमने लिया है ताकि आपको इसका कॉम्बिनेशन मिलाने में कोई तरह का दिक्कत ना हो। पाँच एम एल, इसमें पाँच एम एल का यहाँ तक है, तो मैं कोशिश करूँगा कि बहुत हल्का सा लूँ। और जो भी इसको काम करना है दोस्तों, ये आपको सावधानीपूर्वक करना है। इसको हम डाल देते हैं पानी में। देखिए दोस्तों, ये देखिए इसका कलर बिल्कुल नॉर्मल था, थोड़ा सा गंध आ रहा था, ये ज़्यादा भी महकता नहीं है। इसका जो इंसेक्टिसाइड ये दिया हुआ है एसल फॉर्म में, ये ज़्यादा भी महकता नहीं है, हल्का सा गंध आ रहा था। देखिए ये उस समय तो उजला दिखा, मतलब जैसे हमने ये दवाई को डाला उस समय दूध की तरह बना, लेकिन फिर देखिए ये बिल्कुल साफ़ हो गया दोस्तों, बिल्कुल फिर पानी की तरह हो गया। देख पा रहे हैं ना, यही है आपका एसल फॉर्म। अगर इसी फॉर्म रहता तो ये बिल्कुल पानी उजला ही अभी तक दिखता। अब हम बात करते हैं फंगिसाइड की। ये जो है फंगिसाइड Glo-iT, इसका पहले लॉक तोड़ते हैं। ये जो फंगिसाइड है दोस्तों, ये है इसी फॉर्म में। देखिएगा इसको डालने के बाद ये उजला ही रह जाएगा पानी। इसको भी हम एक एम एल डालते हैं। ये देखिए दोस्तों, हल्का सा हमने लिया है बिल्कुल। अब इसको डालते हैं, ये थोड़ा महक रहा है, देखिए आप देख पा रहे हैं। देखिए ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल देखिए उजला होते जा रहा है। अब पहले हम इसको मिक्स कर लेते हैं, तभी तो पता चलेगा कि इस दोनों को मिलाने पर कहीं कोई तरह का रिएक्शन तो नहीं हो रहा है। जो कि हमने इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड एसल और एसी दोनों अलग अलग फॉर्म को हमने मिलाया है। अगर इसी फॉर्म दोनों रहता तो किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए था, लेकिन अब इसको मिला के देखते हैं कि क्या कोई प्रॉब्लम हो रहा है।
इसको हिला देते हैं दोस्तों ताकि ये मिल जाए। किसी तरह का मुझे तो कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है, ये आसानी से मिल गया। अगर नहीं मिलता दोस्तों तो ये थोड़ा सा ऊपर में ये फटा फटा सा दिखता। ये बिल्कुल ही एकदम लिक्विड टाइप का है, किसी तरह का कोई इसमें आ, देखने में अंतर नहीं आ रहा है दवा को। बिल्कुल एकदम देखिए बिल्कुल मिक्स हो चुका है, कहीं किसी प्रकार का कोई दिक्कत की बात नहीं है, अच्छे से मिक्स हो गया है। अब चलिए मिक्स करते हैं हम planofix को, मिक्स करते हैं planofix को, देखते हैं इसका मिक्स और फिक्स में मिक्स होता है या फिक्स होता है या नहीं। इसका डोज तो और कम है दोस्तों, बहुत कम है, लेकिन थोड़ा सा हम ज़्यादा डोज रखते हैं। अगर फटना होगा तो फटेगा ही, ज़्यादा देंगे तो और जल्दी फटना चाहिए ना, इसलिए इसका भी हमने ये दवा ले लिया। देखिए ये दवा हमने इसलिए इसका भी ले लिया है। अब इसको मिलाते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। गंध बहुत कम है दोस्तों, थोड़ा सा इसमें गंध लगा था हमको फंगिसाइड में, हल्का सा। और ऐसे आप नॉर्मली दवाई कोई चलाते हैं तो बहुत बदबू करता है, बहुत ज़्यादा, सूंघ के ही आदमी बेहोश हो जाए। अब इसको मिक्स करते हैं। वीडियो लंबा हो रहा है दोस्तों, लेकिन ये बहुत ही आपके लिए फ़ायदा वाला वीडियो है, आपके लिए बहुत ही लाभदायक वीडियो है, ताकि हम इस भ्रम से दूर हो जाएं कि फटेगा या ये नहीं फटेगा। आदमी लोग बोलते हैं कैसे हम चेक करें। तो देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल पूरी तरह से हमने मिक्स कर दिया है, अच्छे से हमने मिला दिया है। ना तो नीचे में किसी तरह का कोई दिक्कत है, देखिए दोस्तों नीचे भी किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं आया है। होता है ना कि फटने के बाद या तो नीचे बैठ जाएगा या तो ऊपर वो दिखने लगता है, लेकिन इसमें ना तो नीचे दिख रहा है और ना ही ऊपर दिख रहा है। यानी कि कुल मिला के हम बात कहें तो इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको मिला सकते हैं। यानी कि अपने बगीचे में ये सब कॉम्बिनेशन की दवा को हम रख के हम अच्छे से इसको चला सकते हैं। इसमें कहीं किसी प्रकार की कोई दवा फटने वाली बात नहीं है, यानी कि रिएक्शन नहीं हो रहा है। ये आपके आम पर एक्शन ही एक्शन करेगा, रिएक्शन नहीं करेगा दोस्तों। दोस्तों एक चीज़ मैं और कर रहा हूँ कि ये जो चीज़ें आपने देखा, बहुत सारा आप कमेंट आने वाला है कि सर ये तो आपने तुरंत किया तो तुरंत इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं हुआ, लेकिन आप आधा घंटा रखो ये इसमें प्रॉब्लम आ जाएगा। चलिए हम आधा घंटा नहीं, हम इसको 24 घंटे रखते, 24 घंटे नहीं 12 घंटे, क्योंकि कल सवेरे से मुझे स्प्रे लगाना है, आज शाम हो गया है, तो लगभग बारह चौदह चौदह पंद्रह घंटा तो ज़रूर लग जाएगा, पंद्रह घंटा सोलह घंटा लग जाएगा। तो सोलह घंटा तक हम इसको चलिए देखते हैं, इसको हम बैक कर देते हैं बंद करके इसको छोड़ देते हैं। कल इसके सामने फिर हम जब वीडियो बनाएंगे स्प्रे वाला, तो पहले मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाऊंगा कि क्या इसका रिएक्शन हुआ उतना देर रहने के बाद या फिर नहीं हुआ। वैसे तो दोस्तों होता क्या है कि हम लोग जो टैंकर में दवा घोलते हैं तो उसको लगभग दो से तीन घंटे तक में वो ख़त्म हो जाता है। वैसे ज़्यादा देर दवा को घोल के नहीं रखना चाहिए। चलिए कल देखते हैं। तो चलिए दोस्तों हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला वीडियो यानी कि हम मैं आपको जो अगला वीडियो देने वाला हूँ वो मैं अपने बगीचे में यानी पचास लीटर के टैंकर में मैं स्प्रे करने जा रहा हूँ यही सब दवा से, और ये सब दवा से स्प्रे करके मैं आपको दिखाऊंगा। इस बार मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा पावर स्प्रेयर वाला मशीन ला के ही मैं अपने बगीचे में स्प्रे लगाऊँ। तो चलिए तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।